What's up guys, welcome to the channel. स्वागत है आपका वीकेंड स्पेशल पे। नाउ वीकेंड की अगर बात करें तो यहाँ पे आप देख ही रहे हैं, गिवन कि वॉल्यूम मार्केट में कम है, हम लोगों को एक एक्सपेक्टेड मूवमेंट ही देखने को मिला है। बिटकॉइन जो है उसने वापस एक अच्छा खासा पुल बैक ले लिया है, बिकॉज डाउनवर्ड साइड पे भी अपवर्ड साइड पे भी जब इन्फ्लेशन के रेट अनाउंस हुए तो हम लोगों को जो है यहाँ पे लिक्विडेशन दोनों तरफ की देखने को मिली है। तो वो लिक्विडेशन मिलने के बाद वापस अपने प्राइस पॉइंट पे बिटकॉइन को आना ही था, तो वहाँ पर हम पहुँच गए हैं। तो बात करेंगे उन चीज़ों की और बात देखेंगे यहाँ पे टेक्निकल्स को भी, इंक्लूडिंग इथीरियम पे थोड़ी सी नज़र मारेंगे यहाँ पे कि क्या इंटरेस्टिंग अपॉर्चुनिटीज़ हम लोगों को दिख सकती हैं आने वाले हफ्ते में। सो गाइज, आगे बढ़ने से पहले एज ऑलवेज लाइक बटन पर ज़रूर मुक्का मार दें and a very quick disclaimer, ये वीडियोज़ को आप एजुकेशनल वीडियोज़ के तरीके के हिसाब से लें, इनको फाइनेंशियल एडवाइस कतई मत लें। Hundred percent risk and responsibility आप आपके ध्यान से जो भी कर रहे हैं मार्केट में आपके हाथ में है, उस हिसाब से ही आप करें, यूट्यूबर्स पे डिपेंडेंट मत रहें। चलिए with that being said guys, बढ़ते हैं आगे बिटकॉइन की तरफ और यहाँ पर हम देखते हैं, मैं वीकली टाइम फ्रेम स्पेशली यहाँ पे खोलना चाहता था बिकॉज ये हम लोगों को बहुत अच्छा एक पिक्चर यहाँ पर दे रहा है। क्यों वीकली टाइम फ्रेम मैं खोलना चाहता हूँ, तो अभी के लिए अगर आप बात करें हम बिटकॉइन की, तो आज चल रहा है सैटरडे, संडे को आप ख़त्म होने देने दे सकते हैं अगर आप चाहते हैं इस वीक को before you are taking certain steps. And ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ, आप लास्ट दो वीक्स का अगर प्राइस एक्शन देखें तो यहाँ पे there is a big chance कि हम लोगों को डाउनवर्ड क्लोज देखने को मिल सकता है। एंड अगर हम इस लाइन के ऊपर भी क्लोज करते हैं तो there is a big chance कि हम यहाँ पर नीचे की तरफ अगला वीक यहाँ पर स्टार्ट कर सकते हैं, अनलेस मार्केट में कुछ ना कुछ एक अच्छा खासा पॉजिटिव चीज़ आ जाए। तो अगर आप जैसा कि देखें कि एक अंदर ही इस हमारा ये जो वेज, आप में से एक भाई ने पॉइंट आउट भी किया था कि यार भाई आप वेज की बात शेयर कर दो, आ, तो ये एक पॉइंट है because the the reason is wedge की बात सब कर रहे हैं, that's why I wasn't taking it. मैं इसको मोर लाइक मैं बोल रहा था कि लाइक इसको आप चाहे तो फ्लैग की तरह ट्रीट कर सकते हैं, चाहे आप इसको एक छोटा ट्रेंड लाइन देख सकते हैं बिकॉज बिटकॉइन जो है पिछले कुछ हफ्तों से ये ट्रेंड लाइन को फॉलो कर रहा है। बट अगर हम बात करें ये ऊपर वाली ट्रेंड लाइन की, जो वेज की ऊपर वाली लाइन है, तो वहाँ से हम लोगों को लास्ट टू वीक्स में जो है थोड़ा सा पुशबैक देखने को मिला है, एज वेल एज ये इंटरनल जो ट्रेंड लाइन है उस पर बिटकॉइन यहाँ पे सपोर्ट बना के है। बट बिकॉज ये वीक जो है नीचे खींचा गया है, यहाँ पे आप चाहे तो वेट कर सकते हैं वीक एंड होने की, एंड आप देख सकते हैं कि यहाँ पे क्या अपॉर्चुनिटीज़ आपके लिए ओपन हो सकती है। नाउ अठारह हज़ार तीन सौ, अठारह हज़ार छः सौ are very very interesting levels and ये अच्छे खासे सपोर्ट पहले भी एक्ट किए हैं, तो they can provide some bounce जो बिटकॉइन को लगेगा। बट अगर मैं यही टाइम पीरियड को थोड़ा सा छोटा करूँ, राइट, थोड़ा सा छोटा करूँ और मैं डेली टाइम पीरियड में आपके पास जाऊँ, तो डेली टाइम पीरियड में आप देखें तो यहाँ पे दिस इज़ द रीज़न कि यहाँ पे आने वाले दो चार दिन में ऐसा चांस है कि हम लोगों को नेक्स्ट वीक जो है नेगेटिव की तरफ खुलता हुआ नजर आ सकता है। एंड वो क्यों है, अब यहाँ पे देखें बिटकॉइन ने यहाँ पे ये वाला एक पॉइंट था जब इंटरेस्ट रेट आए तो ये ट्वेंटी वन ई एम ए जो था, twenty one daily E M A rejection मिला, ये ट्रेंड लाइन के साथ साथ बिटकॉइन चलना स्टार्ट हुआ था, रिजेक्शन मिला, उसके बाद ऊपर जाने की कोशिश किया, नीचे आ गया, अगेन 21 डे ई एम ए के नीचे उसने डेली क्लोज किया।
तीसरा, दो बार वो उसके नीचे, दो दिन उसने उसके नीचे क्लोज किया। उसके बाद हम यहाँ पर करंट डे में जो आज के डेट में ट्रेड कर रहे हैं वो हम इस ट्रेंड लाइन के नीचे ट्रेड कर रहे हैं, जो कि ट्रेंड लाइन काफ़ी टाइम से फॉलो होती आ रही है। सो गिवन अगर यहाँ पे मार्केट में हम लोगों को वॉल्यूम नहीं देखने को मिला तो यहाँ पे नेगेटिविटी थोड़ी सी ज़्यादा हो सकती है। एंड अगर ये डेली क्लोज इस ट्रेंड लाइन के नीचे होता है या थोड़ा नेगेटिव में ही होता है as compare to last daily close, तो ये जो 21 डे ई एम है ये नीचे की तरफ आने लगेगा। लैगिंग इंडिकेटर है, आई अंडरस्टैंड, बट ये यहाँ पे नीचे की तरफ पुश करने लगेगा। एंड बाय द वे, अगर आपको यहाँ पे कौन से इंडिकेटर्स क्या क्या बात कर रहा हूँ मैं, अगर आप वो जानना चाहते हैं तो कल मैंने एक वीडियो किया था इंडिकेटर्स वाली साइट पे, वो आप ज़रूर यहाँ पे चेकआउट कर सकते हो। उसमें मैंने इंडिकेटर्स की बात की है, but mainly that is trading mistakes जो बिगिनर्स बनाते हैं या बिगिनर्स करते हैं rather. So this is going to be very important कि हम चाहे तो आप अगर थोड़ा सेफ खेलना चाहते हैं तो आप वेट कर सकते हैं आज के डेली क्लोज का एंड देख सकते हैं संडे का जो ओपनिंग है एंड संडे क्लोजिंग कहाँ होती है। Along with that of course weekly closing is important. अगर आप थोड़े छोटे टाइम पीरियड पे जाकर मस्ती करना चाहते हैं सो देन थोड़ी सी अपॉर्चुनिटीज़ आपके लिए ओपन हो जाती हैं। इट डज सीम लाइक कि काफ़ी सारे लोग यहाँ पे शॉर्ट लेने में इंटरेस्टेड हैं। अप्रॉक्सीमेटली इस एरिया में 19,200 की रेंज में यहाँ पे बिटकॉइन पे शॉर्ट लेने में इंटरेस्टेड है। द रीज़न बीइंग कि ये ट्रेंड लाइन के नीचे आ गए हैं फोर आवर टाइम पीरियड में, एज वेल एज हम 21 E M A four hour time period में हमारे ऊपर है 55 ई एम ए, तो ये इनका प्रेशर यहाँ पे नीचे की तरफ थोड़ा सा ज़्यादा बना रहेगा। हाउएवर अगर आप नोटिस करें प्राइस एक्शन को, तो ये जो लास्ट कैंडल हमारे पास बनी है पिछले चार घंटे की कैंडल, ये शायद किसी एक अलग तरीके की स्टोरी यहाँ पे कहने की कोशिश करे। तो हम लोगों को ये देखना पड़ेगा कि जो आने वाला ये जो करंट कैंडल चल रहा है प्लस जो इमीडिएट नेक्स्ट कैंडल है, how they behave compare to this trend line 21 day E M A and as well as वो ये जो हमारे पास हथौड़ा बना है उसके पैरेलल में वो किस तरह से बिहेव करता है। बिकॉज अगर इस तरह का हम लोगों को यहाँ पे मूवमेंट देखने को मिल रहा है और ये वाला कैंडल हल्का सा पॉजिटिव क्लोज होता है तो नेक्स्ट यहाँ पे हमारे पास थोड़ा सा ऊपर की तरफ रेजिस्टेंस टेस्ट होने का चांस यहाँ पे बन जाता है। एंड ये रीटेस्ट हो सकता है अगर थोड़ा सा यहाँ पे पॉजिटिविटी रही या हल्का सा वॉल्यूम यहाँ पे हम लोगों को देखने को मिला। वॉल्यूम नहीं रहा तो नेगेटिविटी का चांस डेफिनेटली ज़्यादा हो जाता है। ऑन द इथीरियम फ्रंट काफ़ी सारे लोग इंटरेस्टेड हैं इथीरियम में शॉर्ट लेने में एंड बहुत सारे लोगों ने शॉर्ट ओपन भी किया है। वो कहाँ से, ये M A fifty five E M A was a great point to start short, as well as twenty one E M A four hour period में भी काफ़ी सारे लोग इंटरेस्टेड हैं यहाँ पे शॉर्ट में, which I think make sense. On the support side अगर आपको आपको अभी ध्यान रखना पड़ेगा बारह बारह सौ सत्तर के आसपास का लेवल है, ट्वेल्व सेवेंटी फाइव के आसपास का जो लेवल है, दस पंद्रह डॉलर ऊपर नीचे आप उसमें कर लें, that is going to be a good enough support, जो कि अगर आप शॉर्ट प्ले कर रहे हैं तो आप उस पर थोड़ा सा ध्यान रखें। As for the long of course अच्छे supports are always good ideas to consider कि आपके सेटअप में किस तरह से लॉन्ग बैठता है नहीं बैठता है, but current market scenario and low volume अगर हमें देखने को मिलने वाला है तो आई एम नॉट श्योर कि बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है इमीडिएटली लॉन्ग करने वालों के लिए। थोड़ा सा अगेन एज आई सेड, अगर आप सेफ खेलना चाहते हैं, जैसे मैं कोई शॉर्ट वाला बंदा नहीं हूँ, तो on that front is what I am saying. जब मैं बोल रहा हूँ कि सेफ खेलना चाहते हैं तो आप थोड़ा सा वेट कर सकते हो, वीकली क्लोज का देख सकते हो कि वीकली क्लोज कैसे होता है, नेक्स्ट वीकली कैंडल कैसे स्टार्ट होती है, यानी कि मंडे एंड तब तक आप थोड़ा सा अच्छा है, वीकेंड को वीकेंड को आपको भी थोड़ी छुट्टी मिल जाएगी, आप थोड़ा कंप्यूटर से हटके फैमिली वैमिली के साथ टाइम स्पेंड कर लो, मूवी देख लो, कुछ कार्टून वार्टून देख लो, तो मे बी शायद थोड़ा सा यहाँ पे बेटर हो जाए rather than feeling FOMO as well. मतलब हम लोगों को डेली यहाँ पे ट्रेड करने का किसी को ज़रूरत नहीं है, इस मार्केट में पैसा बनाना है। तो अगर हमारे सेटअप में चार्ट आ जाता है तो हम ट्रेड ले लेंगे, सेटअप में नहीं आएगा तो फिर ट्रेड नहीं लेंगे। ज़बरदस्ती ट्रेड लेके थोड़ा अटकने का चांस यहाँ पे बढ़ जाता है। तो इस चीज़ का भी आप मेरे हिसाब से वेट कर सकते हो यहाँ पे before you take any specific actions on Bitcoin as well as Ether front. On the news end ज़्यादा कुछ चीज़ें नहीं चल रही हैं एंड इसलिए भी मार्केट जो है अब थोड़ी सी आपको यहाँ पे स्लो मूविंग नज़र आ रही है। ऑल्सो ये ट्रेंड लाइन यहाँ पे फॉलो होती नज़र आ रही है। तो this is a very quick update guys आज के लिए। बाकी और भी अगर कुछ इंटरेस्टिंग होता है मार्केट में तो मैं आपके साथ ज़रूर शेयर कर दूंगा। उस चीज़ के लिए चैनल पे जो है बने रहें एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। एंड अगर आपने लाइक बटन अभी तक नहीं दबाया तो ज़रूर दबा दें। This is Shivam signing off. मिलते हैं गाइज अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care and have an amazing great superb weekend guys.